सबसे पहले इंडेस 33 और शेयर की बात करता हूँ एक होता है बेसिक एक होता है धाल उटेड एक होता है तो इस बात ध्यान रटना एक होता है जरूवत नहीं है ज्यादा फोकस करना लेकिन जो भी रेलिवन कंसेप्ट आपको बताता हूँ सबसे पहले वेन्यू टॉक अबड़ बेसिक एक होता है यह डे के तरह पैट डिवाइड बार नंबर अव शेयर मत बोलना इंटर वहला माईनस करना फिर में लेगा बीटी उपल पैट में से वप्रिवन ग्लीश ग्रूट इन्डर होता है अब डॉद्व क्यूमिलेटिव का मतलब होता है अगर पिछले साल आपने पैश्च यह पिछले साल और दूर्यों का पैशर लिए cumulative वाले case में आप accrual basis पर dividend minus करोगे और non cumulative वाले case में आप cash basis में मतलब अगर current term में pay किया तो ही minus करना वारा minus मत करना बटता relevant नी, exam point वोई सा इसको पर कोई adjustment है नी question के अंदर आगे फिर आता है settlement payment now what is the meaning of settlement payment it means ऐसे payment जो आपने day one पर promise नहीं किये थे ऐसा premium discount जो day one पर promise नहीं किया था बाद में अचानक अपने pay करने का सोच लिया उसको बोलते settlement payment तो वो क्योंकि आपने day one पर promise नहीं किया था तो वो ER कंदर तो नहीं आया बट आपको यहां से minus करना पड़ेगा अरे यस और नो, फटा बता देवे चलो तो उसको आपको वेट देना पड़ेगा simple कहानी, खताब तो उसके बाद आपना आएंगे यह अपना normal formula था उसका आएंगे bonus issue के उपर अब bonus में क्या होता है सुनना bonus के अंदर company बोलता है bonus के अंदर company बोलता है कि हम जुतने भी holders हैं उनको free में shares देंगे बराबर तो इसलिए bonus में एक assumption रहता है bonus का assumption क्या होता है कि जो bonus factor है जो bonus factor है that was outstanding from earliest reporting period the bonus factor will be outstanding from earliest reporting period अब इसका मतलब क्या है तो मेरा notebook में आपके लिए बड़ी आसे example लिखा था चलो आपको वे example दिखाता हो फटा-फट से ठीक है यह देखो bonus shares for example एक बड़ी आवाल example देता हूँ जैसे यह वाला है 5.5 lakhs के opening shares थे ठीक है new issue किया 2.5 lakhs का bonus कितने ratio में दिया 1.2 के ratio में आपने bonus promise किया है तो normally हम क्या बोलते है bonus कितना देने वाले है total 7.5 lakhs shares थे उसमें आप bonus दोगे 3.75 lakhs shares है ना opening shares पर इतना bonus दोगे new issue पर इतना bonus दोगे अब standard क्या बोलता है bonus की case में assumption यह होता है कि bonus shares were outstanding from the earliest reporting period ऐसा मत बोलना आप पूरे 3.75 day 1 से यह नहीं कह सकते क्यों 3.75 किस पर दिये opening पर दिये और new issue पर दिये opening के जो bonus है वो day 1 से हो सकते लेकिन new issue पर दो bonus है वो day 1 से नहीं हो सकते न वो max to max इस दिन से हो सकते तो standard बोलता है आप ऐसे case में निकालने का bonus factor अब bonus factor कैसे निकलता है देख लो bonus factor simplicity तरीके से अगर आप निकलना चाहो तो आप निकालोगे जैसे 1 प्लस बोनस रेशियो उसको बोलते है bonus factor बराबर तो जैसे 1 प्लस 1 बाई 2 मेरा bonus ratio 1 बाई 2 ता न तो इधर 2 यहां ले जाने का बोलेगा 3 बाई 2 ऐसा 3 बाई 2 अगर 1 प्लस 1 बाई 3 होता तो आप बोलते यह 3 ले जाओ इधर तो एगा 4 बाई 3 मतलब 3 अड़ कर देना उधर ऐसा तो वैसा आप bonus factor निकालोगे तो मिरको आया bonus factor 3 बाई 2 इसको ऐसे fraction में रखना ठीक है इसको decimal मत लेकर आना keep it as a fraction only अब मानना कि bonus factor was outstanding from the earliest reporting period जबसे वो share आया तब से bonus factor भी था इसका मतलब day 1 पर जो share थे इसको आप 12 बाई 12 करोगे उसके पहले आप 3 बाई 2 भी कर ले ना bonus factor की वज़े से जब से share तब से उस पर bonus factor यह 2.5 लेक shares आपने जुलाई में issue किया था ना तो जुलाई से यह shares थे इस पर bonus भी उसी दिन से था बाई बैक के समय कोई bonus थाई ने तो बाई बैक तो नॉर्मल आपने कर दिया तो जब से वो share आया तब से वो bonus bonus factor भी रहेगा बस bonus का यह assumption होता है I hope this is clear to everyone अरे yes or no, perfect, चलो आगे बढ़ जाते है फिर आता right issue फिर कुछा आता right issue right issue का मतलब क्या होता है कि मैं तरको 20 नहीं 15 में दूंगा ले, ऐसा तो आपने existing वालों को सस्ते में देगा promise किया ना उसको बलते है right share तो right share में ideally एक नहीं दो element होते है एक तो वो element जिसके लाब पैसा रिसीव कर रहे हो second क्यूंकि आप existing वालों को सस्ते में दे रहे हो तो there is some bonus element also तो इसके अंदर तोड़ल 3 step follow करना आपको कितना step 3 step exam point आविस से 3 step याद रखो आपका question बहुत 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 देगे solve होगा पहला compute the x right price अब यह given नहीं होता है question में निकालना पड़ता है कैसे निकालोगे जितने भी shares थे right के पहले multiply by the come right price plus right shares into right price divide by total number of shares जितने भी यह shares थे plus right shares थे divide उसे करो जो भी आपको amount आएगा वो रहगा आपका x right price जैसे मैंने question लिया illustration number 6 उसमें यह सारी figures थी right के पहले 18 lakh shares थे come right price 60 दिया वा था right में आपने 4.5 lakh shares दिये और right price was 30 divide by 18 plus 4.5 will be 22.5 बराबर तो यह जो करोगे आपको मिलेगा x right price यह आपकी x right price होगे यह आपकी कम right price होगे बराबर step number 1 होता है निकालो x right price, step number 2 होता है निकालो bonus factor, अब bonus factor कैसे निकालते, it is nothing but come right price divide by x right price बड़ा amount डिवाइड पर छोटा amount बड़ा number 60 होता है, छोटा number 54 होता है तो आपको मिलेगा bonus factor इसको ऐसी fraction में रखो, बराबर क्या 60 by 54 आपको split मारना है, मैंने का बता है right में 2 हिससे होते, एक वो element जिसके आपको पैसा मिला है, और एक free वाले element, bonus element, तो आप कैसे जो opening shares थे, opening shares थे 18 lakhs 18 lakhs पर बोनस factor लगाओ, 60 by 54 का तो आपको आएगा 20 lakhs, इसमें से जो opening था minus कर दो, 18 lakhs minus कर दो तो जो 2 lakhs मिला ना, यह आपके bonus shares है क्या है आपके यह, bonus shares, बोनस कैसे है क्योंकि आपने इसको bonus factor से multiply किया तो यह bonus shares मिल गया, तो out of 4.5 lakhs, 2 lakhs our bonus shares इसको आप मानोगे outstanding from the earliest reporting period और जो balance shares 2.5 lakhs इसको आप मानोगे issued for consideration तो इस पे, जिस दिन I'd issue किया, उतने महिने का weights लगाओगे ऐसा करना है, बराबर तो जैसे for example, अगर मुझे निकालना हुआ basic EPS, तो देखो कैसे निकालोगे जो भी profit है वो उपर लिखोगे divide by, जब से shares तब से उसका bonus factor 12 by 12 plus 2.5 lakhs जो हमने गोला ना cash के लिए issue किया था, इस पे आप weights लगाओगे तो ये जब भी भी आपने दिया सा, वो जुलाई में दिया रहेगा तो 9 by 12 का weight लगाओगे, ऐसा दियान रखना, ये तो मैं आपको से concept समझा रहा हूँ जब question करा हम गोता हो, clarity आपको आजाएगे चिंता मत करना, इसका मतलब वापस से right में कितने steps, तीन step, पहला compute करो x right price, कैसे compute करेंगे, मैं बोलू, question में जितनी सब उस कर लो, before right के पहले कितने shares थे, into come right price, plus right shares, into right price, divided by total number of shares बराबर इस से मिला x right price step number 2, compute bonus factor, come right divided by x right, ऐसे ही रखो उसको, फिर opening shares पे ये factor लगाओ आपको मिलेगा bonus shares तो opening shares पे मैं ये factor लगाओ 20 मिला, opening minus करो, मिलेगा bonus shares total में से bonus जितना तो cash के लिए उतना, जो balance बच्चा वो, ये जो 2 lakhs है आउस्टर्णी from the earliest reporting period 2.5 lakhs को उपर आप लगाओगे, जितने महीने में इस्यो के उतने महीने का weights, कहानी होगे खतम, ये आपके लिए था, कौन सा वाला question, ये आपके लिए था, right shares वाला question, ध्यान रखना, उसके बाद, right वाला case अपना हो गया, उसके बाद आप आप आओगे अगला case पे, that is diluted EPS, कौन सा? diluted EPS, अब diluted के अंदर क्या होता है, सुनो, ये basic का हो गया, basic में normal है, basic EPS, bonus और right shares, ये तीन case आते है, फिर आता diluted में क्या करते हैं, कुछ होते potential liquid issues, potential का मतलब होता है, वो आज equity नहीं है, लेकिन future में equity बनने की शमता रखते है, convertible debentures, convertible bonds, convertible preference shares, ESOPS, share warrants, ये सब आज equity नहीं है, लेकिन future में देखें, become equity, तो future में क्योंकि ये equity बन सकते है, तो अगर ये आज ही से equity होते, तो impact क्या होता, तो अगर, suppose convertible debenture है, अगर ये आज ही equity होता, तो इसको अपने को interest नहीं देना पड़ता, तो अपना profit बढ़ जाता, अच्छा, अगर ये आज ही equity होता, तो shares भी बढ़ जाते, बराबर, तो ये अगर आज से equity होता, तो numerator पर जो impact है, वो consider करो, denominator पर जो impact है, वो consider करो, और फिर आप निकालोगे diluted EPS, ऐसा होता है, तो मैंने example लिया वाई इदर, कि suppose 8% convertible bonds है, 5000 debentures है, 5000 debentures है, 30% tax rate है, तो डैलोटर कैसे निकालोगे आप, पहले आपको interest कितना बशता, 5000 debentures है, 100 रुपे का debentures है into 8%, 40,000 आता, लेकिन, interest अगर नहीं भरना पड़ता, तो उस पर tax का benefit भी नहीं मिलता, तो आप net of tax लोगे 70%, that is 28,000 तो आप new meter में 28 add करोगे, divide by, अगर ये आज ही equity होता, तो 5000 debentures would have been 50,000 equity shares, है ना, तो वो new meter में आप add कर दोगे तो ये आप new meter में आप करोगे, denominator में आप करोगे, आपका आएगा 6.85 अगर ये basic से कम है, तभी इसको diluted बोलेंगे, तो इसको report करने का, अगर ये basic से जादा होता, if we done more than basic, तो it would have become anti-dillutive, इसको आप फिर उसकेस में report नहीं करते हैं, तो मेरा basic 10 था, ये उससे कम है ना, तो ये diluted है, तो इसको आपने report करेंगे, simple, क्वेरे वाला पाट, खतम कहानी, अच्छा, एक और चीज, suppose कोई potential liquidity share, आपने current year के साल के बीच में इस्यू किया है, तो उसकेस में, जब savings in interest निकालोगे, तो suppose आपने जुलाई में इस्यू किया, तो savings in interest नौ मेने का लेना, उसके अलावा, जब नीचे number of shares लोगे, तो भी वेटेड करके लेना, नौ मेने का लेना सिर्फ, जियान लटनाइए, ठीक है, चलो, तो ये डालोटेड EPS के मेना बात कर ली, अब डालोटेड EPS में, एक और question ऐसा है, जिदर देर कैन में multiple potential equity shares, मतलब एक ही company के अंदर, multiple अलग अलग nature के potential equity shares है, जैसे warrants भी है, जैसे preference shares भी है, जैसे debentures भी है, ऐसे तीन अलग टाप के potential equity share है, तो ऐसे केस में, आप directly डालोटेड EPS निकाल नहीं सकते है, उस case में कुछ steps follow करने पड़ते हैं, अब वो steps कैसे रहेंगे, ध्यान से सुनना, तो बोलता है, एक एलिमिनिट देखो, एक question कर लो, आपको बहुत अच्छा समझ जाएगा, पैट दिया हुआ है, tax rate दिया हुआ है, डिटी वैसे था अबलेश हो चुक है, रियल लाइफ में बढ़ दिया हुआ है, equity shares 50,000, निव इशूद 30,000 है, एक एलिमिनिट आज इशूद 40,000 share warrants, विच शाल बी अलॉटेड shares in 2013, 40,000 share warrants है, अब warrants के case में एक और भाद ध्यान रखो, वरrants के case में, आप सिफ free वाला component ही consider करते हो, for example, आपका market price is 20, ये warrants में आपको shares free में नहीं देने, 15 रुपे में दोगे, तो free component कितना हो गया, 40,000 into 5 रुपे डिवाइड by 20, the free component is 5 रुपी, तो इसका आप equivalent निकालोगे, कितना हैगा, 10,000 warrants, 10,000 shares, तो आप denominator में सिफ इतना ही consider करोगे, numerator में इसका कुछ भी नहीं आता है, ज्यान रखना, similarly, preference shares के लिए, 9% convertible preference shares है, इतने में convert होएंगे, और diventure आपको दिया हुआ है, calculate basic diluted EPS, तो basic simple है, अपने को pat दिया हुआ था, उसमें से preference dividend और dddd minus किया, तो आपको basic आगया, अब diluted आप directly मत निकालना, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको 3 step follow करने पड़ेंगे, जब question में multiple potential equity share है, आपको 3 step follow करने पड़ेंगे, सबसे पहला, you will find the incremental EPS, कैसे निकालोगे, हर एक potential equity share को आप individual evaluate करना, कैसे, warrants के equity बनने से, numerator पे क्या impact है, और denominator पे क्या impact है, convertal preference shares के, equity बनने से, numerator में कितना saving है, denominator पे क्या impact है, dimensions के, dimensions के equity बनने में, numerator में कितना saving है, dimensions में कितना impact है, ऐसा आप individually evaluate करोगे, EPS, second ranking करोगे ranking कैसे करोगे, most dilutive to least dilutive, छोटे से बड़ा, ध्यान लटना, ठीक है, तो छोटा है तो उसका ranking number 1 आएगा ठीक है, फिर conclusion, अब ये कैसे करेंगे, एक-एक element को individually evaluate करना, पहले basic का numerator denominator लिखो, basic इतना आगया फिर इसमें जो ranking number 1 था, उसको पिछले वाले से compare करना, तो पिछले वाले से कम ही है, तो dilutive है, फिर अगला ranking में क्या था, preference, तो उसको add कर, ठीक है, तो इसको add किया, ठीक है, total निकालो, फिर निकालो EPS, अब इसको basic से नहीं, इसको इसके पिछले वाले से compare करो, कम है न, dilutive है फिर ranking मागला कुछा था, convertible debenture, इसको add करो, पराबर अब इसको compare कर, पिछले वाले से अब ये पिछले वाले compare में जादा आगा है, तो ये anti है, मतलब आपका debenture is anti-dillutive, तो आप जब diluted EPS निकालोगे, तो आप सिर्फ वारेंट्स और प्रिफरेंट्स निकालोगे, इसको consider निकालोगे, बिकाज ये वाला potential liquidation anti-dillutive है, तुम समझ रहो, तो मैंने basic लिया उसमें वारेंट्स और प्रिफरेंट्स निकालोगे, तुम समझ रहो, तो इसलिए अपने को और पिछले वाले से compare करो, ठीक है, ध्यान रखना, अच्छा काफे लोग बोलोगे, इसका भी board notes share कर देना, तो मैं लिख लेता हूँ, चलो, इसका भी board notes सही आपको, तो मैं अपने telegram पे डाल दूँगा, इसका भी board notes, ठीक है, खुश, index 33 में लिखके रख रहा हूँ, मैं सब share कर दूँगा, चिंता मत करो, ठीक है, जो मैं कर सतता हूँ, जैसा आप किताब कर दो, सर पूरी, तो किताब, copywriter वो नहीं कर सतता, जितना मैं कर सतता, उतना मैं करूँगा, चिंता मत करो, ठीक है, चलो, आगे, यह हो गया diluted EPS, तु कवर कर लेंगे, तो concept चुली इतना आपको ध्यान रखने है, तो concept में इतना करके दो, कहानी खतम हो जाती है, अब आपन questions पर आते, अब questions आपन सारे, बहुत सारे करेंगे इसकंदर, ठीक है, ध्यान रखना, तो सबसे पर जो काम का question है, वो आपके लिए आएगा, आम, आम, देखने दो मुझे ज़रा, नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, एक question number 8 है, इसको मैं single star दूँगा, यह से refer कर देना है, ठीक है, question number 7 है, 7, 7, 7, यह bonus वाले question है, मतलब bonus का question नहीं है, actually, bonus देने वाले management को, उस वाले question है, तो एक star mark कर देना है, ठीक है, सिधा ध्यान से सुनना, at 31st, at 38th June, यहाँ year and the 38th June है, ठीक है, वो भी एक नया पाट है, 1,50 और बोलते है, convertible loan stock था, convertible loan stock था, 12,50 का, ठीक है, each Rs.100 may be converted at any time, during this year, अब conversion का ratio दिया हुआ है, यहाँ convert करोगे तो 135 के ratio में convert करोगे, इसको convert करोगे, 130 के ratio में करोगे, इसको करोगे तो ऐ conversion ratio लेंगे, जो भी highest number of shares में result करता है, वो लेने का, क्योंकि अपने कोच यह most dilutive, ठीक है, तो इसमें यह वाला consider करना है आपको, ध्यान रखना, ठीक है, तो you will consider this वाला conversion ratio, 135 वाला conversion ratio, तो फिर आप कैसे लहोगे, बोलता है, हर 100 रुपया, हर 100 रुपया इतने में convert होएगा, तो 12,50 इंटू 135 डिवाइड बाई 100, उतना आप consider करना, ठीक है, 135 conversion ratio आप consider करोगे, आगे, फिर बोलता है, अच्छा यह issue कब किया था, यह अपने 1st October में issue किया था, year ending June है, October में issue किया, तो जब आप current year में savings वागरा निकालोगे, savings in interest, तो आप पूरे 12 मेने के मत निकालना, June July, August, September, मेरे ख्याल से, July, August, September, 3 मेने का मत निकालना, मतलब savings in interest, 1st year में, 9 by 12 का रहेगा, और जो नीचे, वेट आप नमबर और शेर आएंगे, उसमें भी into 9 by 12 करना, मत भूलना, 1st year में, जान रतना इस बात को, ठीक है, उसके बाद, और क्या बोला हुए, फिर यह भी बोला मेर 12 by 12 ये आएगा, अब 2 साल में कुछ loss हुआ है, और एक खास बात यह है, कि इस loss पे कोई भी tax consequences नहीं है, इसका मतलब, यह जो loss है, आप profit after tax में से minus करना, है ना, समझ रो तुम, क्योंकि इस पे आपको कोई tax benefit नहीं है, तो profit after tax में से यह loss minus करना, ज्यान रतना, आगे, फि आपर निकाल लेंगे, rate 33% दिया हुआ है, तो अभी कैसे करना है, ध्यान से सुनना, चलो माँ को दिखाता हूँ, यहां मैं बास solution दिखाऊंगा, बेटर समझेगा आपको, मेरे खाल से यही वाल है, हाँ, यह देखो, इलिश्टरिशन नमबर 9, दो साल का पूछा है, ठीक ह तो अभीना, इसका एक format होता है, कैसे करने का, numerator में बहुत सार adjustment है न, तो basic लिखो, numerator, फिर denominator, फिर denominator, फिर denominator, फिर denominator, फिर a divided by b करोगे तो answer आएगा, जैसे for example, basic है, numerator में क्या क्या आएगा, आपको दियाव है profit before interest, tax and fair value moments, पहले आप interest minus करो, ठीक है, क्यूंकि first year में वो issue आपन अक्टोबर में किया था, तो first year में सिर्फ 9 मेने का interest minus करोगे, second year में बूरे 12 मेने का आएगा, ज्यान रखना, फिर पहले tax minus करोगे 33%, उसके बाद, PAT में से, आप fair value loss minus करोगे, तीक है, आपको मिलेगा, क्या, ये आपको new meter मिलेगा, ये, new meter, earnings available for equity shareholders, फिर आपको denominator वो दिया अगर वो convertible on equity होता, तो interest बसता आपका, अब interest कितना बसता, यहाँ पहले वाले साल में सिर्फ 9 मेने का बसता, तो 9 मेने का interest was 75,000, but net of tax बसता, तो 75 इंटो 67%, second वाले year में भी, second वाले year में पूरा 12 मेने का बसता, बराबर, लेकिन net of tax, तो 1 लाक इंटो 67%, तो यह आजाता, उसके बाद, fair value loss, net of tax मतले ना, because इस loss पर आपको को tax benefit मिला ही नहीं था, तो वो add back कर देना, because अगर यह potential equity share, equity होता, तो यह loss भी नहीं होता आपको, ठीक है, तो यह आपका आगया numerator, और अपचे denominator for diluted EPS, अपचे denominator for diluted EPS, कैसे wins plus effect of potential equity share, wins तो लोगे, first year में जब potential equity share, लोगे, तो 135 के conversion ratio भी लान, 9 by 12, why 9 by 12, because वो उतने ही months, first year मा outstanding था, second year में पूरे 12 by 12 के लिए लोगे, तो यह आपको A मिला था, numerator, B मिले का denominator, यह format से solve करना, आपको एकदम, आसानी से smoothly जाएगा, वापस है, format क्या था, पहले basic EPS लिखो, basic में दो चिया, numerator, denominator, तो पहले निकालो, numerator उसको बल दो A, फिर निकालो denominator, उसको बल दो B, A divided by B, basic, फिर diluted EPS, numerator, निमेरेटर में जोभी effect वगरा, add करो, इसको बल दो A, फिर denominator, उस पहले वाला पार्ट, उसके लावा, let me see, यह था question number 9, शांदार question, फिर question number 10, again a very good question, क्या बोलता है, ध्यान से सुनना, यह अपने option वगरा दिया था, यादे warrants वगरा वाला पार्ट, यह warrants वाला पार्ट है, तो हमारे पास पहले 40,000 equity shares है, और हमने कितने warrants दिये है, कितने options 6,30,000 options है, अब कितने में देने वाले option, फ्री में दे रहे हो, आप 70 रुपीज में देने वाले हो, अब यह question important क्यों है, वारांट में हम से free component consider करते है, तो 6,30 into, फर्स्ट यर में आपका market में rate था 120, तो free component कितना हो गया, 70 और 50 का difference, that is, 70 और 120 का difference, that is 50 divided by 120, this is the free component, यह फर्स् 6,30 into, अब next year, यह तो same रहेगा, लिकिन market price can change, तो free component will be 90, 90 divided by 160, क्योंकि दोनों साल आपका free component अलग अलग है, तो number of shares का जो impact हो अलग हो हर साल के अंदर, यह आपको ध्यान लगना है, तो देखो मैंने ऐसा किया हुआ है, वारंस का first year में free component was 50, second year में it was 90 by 160, ध्यान लगना, accordingly we will find a diluted EPS, simple, तो इसलिए LDR ता, मतलब यही वाले part के लिए LDR है, तो मैंने वो भी discuss कर लिया आपके साथ, आगे बढ़ जाए, फिर आएगा अपना illustration number 11, तो चिंदी है, 12 यह वो वाला concept है, जिसके ओपर मैं directly question में discussion करूँगा, ध्यान रखना, ठीक है, कैसे करना है, सुन ल ठीक है, फिर बोलता है, extra share issue करेंगे, तो बोलता है, 5000 share issue करेंगे, जब जब आप एक नया retail side open करोगे, जब जब क्या करेंगे, नया retail side open करेंगे, तब तब shares issue करेंगे, ठीक है, कितने issue करेंगे 5000, उसके यलावा, जब भी आप 20 lakhs के उपर profit कमाऊगे, तो every 1000 रुपीज पर 1000 share देंगे, यह बोला है, ठीक है, यह वाले shares कब देंगे, साल के end पर देंगे, लेकिन यह जो 5000 है, जैसी store खुला तब आपको share देंगे, जयान रखना, आगे, फिर आपको profit का information दिया हुआ है, profit का information है, वो cumulative दिया हुआ है, quarter wise, तो first quarter में 11 lakhs था, second quarter में total was 23 lakhs, तो यह total 2 quarter का है, आपको सिर्फ second quarter का चही है, तो difference निकालो, first quarter में 11 था, second quarter में 23 था, तो second quarter केतना हो गया, 12 lakhs, incremental ऐसा, तो आपको वैसे, हर quarter का निकालना पड़ेगा, तो quarter 3 में loss था, quarter 4 में profit अगेन हो गया, calculate basic and diluted EPS, अब क्या करना है सुन लो, इन्होंने सबसे पहल quarterly भी निकालना है, और annual भी निकालना है, यह जब exam आएगा, तो बता के आएगा, ध्यान लखना, ठीक है, तो अब सबसे पहले क्या करेंगे अपन, सबसे पहले, देको basic EPS, दो चीज़ रही है, एक चीज़ न्यूमेरेटर, एक चीज़ न्यूमेरेटर है, न्यूमेरेटर अपने चाप लिया, यहां से अपने को मिल जाएगा, न्यूमेरेटर प्रॉफिट कितना है, इच क्वार्टर का, और annual का लिख दो, फिर आएगा डिनॉमेरेटर, डिनॉमेरेटर में क्या लोग है, जितने भी शेर्स पहले से थे, 10 लाक्स, तो वो लिख देनॉमेरेटर मे अब रिटेल साइट की वज़े से, पहले बेसिक की बात कराओ, ठीके, तो रिटेल साइट की वज़े से, बेसिक में के तायड होएगा, तो पहला स्टोर आपने कब खोला है, में में खोला है, डिसेंबर येरेंड है, तो पहले क्वार्टर में आपने कोई भी स्टोर नहीं जैन, फेब, मार्च, जैन से मार्च, जैन से मार्च में कुछ भी नि खोला आपने, तो पहले quarter में इसका कुछ भी नहीं आएगा, second, फिर आएगा April से June, तो आपने side cup खोली है, first May को, बराबर, तो first May को आपने 500 share issue किये न, तो basic में कितने महीने के लिए आएगा, May और June, दो मह 3 by 3, निकालो को देखो, इतना ही आएगा, उसके अलावा, तीसरे quarter में, अब जो आपने इस quarter में issue किया, वो तो अगले quarter में पूरे quarter आप खोली होगा, तो 5000 into 3 by 3, प्लस, क्या आपने next quarter में कुछ नया issue किया, किया, September में issue किया, तो अगला quarter का बोत है, July से September, तो first September को issue किया, तो 5000 into 1 by 3 भी अप करोगे, तो करके देखो, इतना ही आएगा, अब जो यहाँ issue किया, वो next quarter में तो पूरे 3 मेने के लिए होगा, तो 5000 into 3 by 3, प्लस, 5000 into 3 by 3, 10,000 आजाएगा, बराबर यह आपका each quarter का होगा, आपको इतना समझ जाता है, फिर आता है full year का, full year के लिए quarter में क्या October, November, December, 8 months, तो full year के लिए मैं बोलूँगा, 5000 into 8 by 12, प्लस, एक खुला आपने September में, तो September, October, November, December, 4 months, तो मैं बोलूँगा, 5000 into 4 by 12, कितना हो गया, 5000 करके देख ला भाई, तुम समझे गया, तो यह आपका हो गया, basic का denominator में, retail site के वैसे, जितने भी shares देने है वो, उसके बाद, जब आप earnings extra कमाऊगे, तभी भी shares देने है, लेकिन extra earnings पे share देने ही कब है, year के end पे देने है, तो अगर year के end पे कुछ issue भी किया, तो basic में नहीं आएगा, क्योंकि वो last day पे issue किया, तो basic में आएगा ही नहीं, तो basic के shares, कितने होंगे, earnings के वैसे basic में, कुछ भी नहीं आएगा is this clear to everyone क्या, yes, पानी पिलो, clear है कि हाँ तक, yes clear है, तो बस total मारो denominator का, तो numerator, divide by denominator, you will get the basic EPS, basic clear है हाँ तक, अगर basic आपको समझता है, तो diluted तो इससे भी easy है, diluted तो इससे भी easy है, सुनना क्या है वो, अब diluted में, first quarter में क्या आपने कोई भी site खोला, first quarter में क्या आपने कोई भी site खोला, नहीं, तो basic में भी निया आएगा, diluted में भी निया आएगा, पहली चीज, second चीज, second quarter में आपने कब कुला था, first make को, बराबर, तो आपने क्या बोला था, 5000 into 2 by 3, यह त तो जितने महीने basic में आये ना उसके remaining months it will come in diluted ऐसा याद रखने का तो two months के लिए basic में था तो one month के लिए it will be in diluted तो पूरा 5000 आई जाएगा automatically two months के लिए basic में बाकी one month diluted के अंदर अच्छा यहां third quarter की बात करते जो यहां आपने खोल लिया था वो तो आ जाएगा 3 by 3 मैं यहां उपर लिखता हूँ ठीक है जो 5000 पहले खोला उसका 3 by 3 आ जाएगा प्लस जो आपने September में खोला वो 1 by 3 के लिए basic में आएगा अब जितने मेने basic में आए वो ठीक बाकी किस में आएगा diluted मे तो 5000 into 2 by diluted मतला ultimately वो पूरे quarter के लिए आई जाएगा na ultimately जब भी भी आपने पूरे quarter के लिए consider करी लिए ना तो आपने इस quarter में खोला ना तो कभी भी खोला थोड़ा महिना basic बाकी diluted है तो पूरा आई जाएगा इस महिने खोला तो पहले तो 5000 जो था वो तो आएगा नया खोला उसका भी आ जाएगा यहां भी पूरा आ जाएगा simple full year के लिए logic कैसे ल 4 by 12 बेसिक महा बाकी 8 by 12 बेकमन डालूटेड तो पूरा साल के लिए ले लेना उसको तो उल्टा डालूटेड ईजी है ऐसा मानो जब खोला पूरा आएगा जब खोला पूरा आएगा देखना ही मत कब खोला ऐसा तुम समझ रहों आपको मैंने शुड़ा दे दिया भाई सा फिर आते हैं अर्निक्स कंटिंजेंसी अब अर्निक्स कंटिंजेंसी वाले में बेसिक की तरह यह मत नहीं कब शेर इशु किया यह देखना कंडिशन कब मीट हुआ जिस साल कंडिशन मेट उस सार आपको कुछ ना को शेर देने पड़ेंगे For example, जैसे अपने किया बुलाता Second quarter तक Second quarter तक कितने से profit exceed हुआ है पहले quarter में exceed नहींगे 20 lakhs के उपर Second quarter में three lakhs exceed हो गया हर हजार उपे में 1000 चेर थे तो three lakhs थे देना पड़ेगा ले लेना फिर third quarter में वापस से meet नहीं हुआ तो नहीं लेंगे 4th quarter में 9 lakhs से meet हुआ तो ले लेंगे 9 lakhs पूरा 4th quarter में और full year वाले में देखना, last साल के end तक meet हो गया न meet हो गया, issue किया या नहीं किया फरक नहीं पड़ता पूरे साल के लिए consider कर ले न ऐसा, तो ये ultra dilute जादा easy है, उसमें months का working का जरुवत ही नहीं है ऐसे होगा exam के अंदर बढ़ एक बाद practice तो लगेगी आपको भाई साथ ये था retail वाला contingency थोड़ा सा determined देने का कोशिश किया है क्योंकि मुझे पता है आपको सबस्चाद लख लिफ इधर ही होती है ठीक है? चलो, I hope it helps आगे बढ़ जाते, illustration number 13 ये एक नए concept के उपर बेश्ट है जो मेरी काल से एक बाद test अलड़ी हो चुका है सुनना क्या बोलता है, वो बड़ा simple सा part है जब आपके पास continuing और discontinuing दोनों का profit loss होता है तो उस case में आपको एक नहीं 3 EPS present करने होते है जैसे आप basic दिखाओगे तो basic आपको continue का भी दिखाना है disk continue का भी दिखाना है और combined का भी दिखाना है अब जब आप basic दिखाओगे तो आपको diluted भी दिखाना पड़ेगा और diluted का दिखाओगे? सबोस basic 10 है और diluted 6 है तो you will report this क्योंकि काम है basic से अगर आपका continuing वाला reportable है तो discontinue for combined का भी or diluted report करना ही पड़ेगा क्या बोला मैने? अगर आपका continuing वाला reportable है तो discontinue for combined और diluted का भी आपको report करना ही पड़ेगा even if they are anti dilutive even if they are what? even if they are anti dilutive इतना अध्यान रहता, तो अगर यह anti भी निकल जाते ना यह दोनों, तो भी आप इसको report करोगे, लेकिन अगर suppose इसका basic 12 आ जाता, suppose इसका basic 10 आता और dilutive 12 आता, तो आप इसका dilutive report नहीं करते, अगर आपने continuing वाद का dilutive report नहीं किया है, तो इनका भी dilutive आप report नहीं करोगे, in short, अगर continuing का dilutive report हो रहा है, तो disc continuing combined, दोनों का dilutive report होएगा, और अगर continuing का dilutive report नहीं हो रहा है, तो इसका dilutive report नहीं होएगा, नमस, इसी तरीके से आपको इसको solve करना है, बस इतना यह question के अंदर, करके से लेदाना, कहानी खता में इसकी, simple है, आगे आते है, illustration number 14, 14 से better आपको question कर चलो, footing भी करवा देता आपको, यह शांदार question है, जिदर financial instruments भी covered है, और 33 भी covered है, बराबर FI और 33 का साथ में एक तड़का लग्या आता है, इसके अंदर, सुनो क्या बोलता है वो, बोलता है, अपने पास 2000 convertible bonds है, ठीक है, तीन साल का term है, 1000 bond का है, प्रोसीड दोलाग तो EIR वाला consider करना चाहिए, for example, अगर, डालोटी VPS में, कुछ savings and interest भी होगा, तो भी EIR वाले interest सेव होगा, बराबर, तो यहां interest, आप directly face value into coupon नहीं कर सकते, आपको fair value into EIR करना पड़ेगा, basically, आपको financial instruments के step consider करने पढ़ेंगे, देखो क्या बोलता है, entity has given an option, मतलब option holder के पास ह जब option holder के पास होता है, तो उस case में आपके लिए principle is a financial liability, ध्यान रखना, सर यह सब कहां बता होगे आप, अरे आप कल करेंगे na financial instruments, इसको नहीं आता, वहाँ clear हो जाएगा, चिंता मत करो, बट सुनते बेचलो, फिर बोलता है market price वगेरा दिया हुए, calculate basic related EPS, basic तो simple है, profit divided by shares, तो कितना हैगा, जो भी आता आपको amount आजाएगा, फिर convertible bonds outstanding, वह बोलता है, each bond will be converted into 250 shares, तो into 250 करोगे, तो आपको मिलगा denominator पे impact, which is equal to 5 lakhs, if I am not wrong, बराबर अब यह तो denominator पे impact है, numerator पे interest का saving कितना होएगा, वह भी तो निकालना होता है अपने को, तो numerator में interest का saving का देखो कहां आज आपन करते हैं यह वाला पार्ट, यह देखो, इधर, 14 एना illustration, yes, कैसे करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको steps follow करने पड़ेंगे, this is a compound financial instrument, ठीक है, तो आप cash flows निकालोगे, cash flows में interest और principal, दोनों आप consider करोगे, उसके बाद, क्यूंकि compound financial instrument है, तो आपका fair value क्या रहेगा, fair value will be equal to present value of future cash flows, बराबर it will be equal to present value of future cash flows, तो निकालोगे, जितने भी cash flows है, उसको ER पर discount करोगे, आपको मेलेगा fair value, ठीक है, balance बचेगा आपका equity component, अब आपको क्या करना है, ER अपने को 9% दिया हुए, आप बनाओगे LAT, LAT में, opening में आपन लिखते है, fair value, interest लेते, ER वाला, ब अगर ये bonds, equity share होता, तो आपका इतना interest का saving होता, और मैंने year one का EQ लिया है, because ये bonds current year में issue हुआ था, इसलिए मैंने year one का लिया हुआ है, धान रगना, तो ideally ये question, financial instruments का भी है, तो अगर आपको FI आता है, तो ये समझाओगा मैंने क्या बता है, ठीक है, जान रखना, तो ये आ is this clear to everyone, yes, कहानी होगे, खताब, चलो, आगे बात करते है, illustration number 14 था, फिर आता है, illustration number 15, ये एक और शांदार question है, बाई साथ, क्या बोलता है, बोलता है, अपने बास, दो class of shares है, non convertible preference shares है, और एक ordinary shares है, ठीक है, अब ideally बोलने को preference shares है, लेकिन इसको प्यार से participating shares भी बोलते है, participating equity shares, सरे participating कहां से हो गया, क्योंकि एक बार इसको dividend मिल गया ना, 5 रुपे का, फिर भी ये खुश नहीं है, वो बोलता है, कि एक बार मुझे dividend चाहिए, फिर तुम ordinary वाले को दे दो, फिर जो बचावा पैस है, उसमें मुझे वापस से थोड़ा और पैसा चाहिए, तो ये एक dividend लेने के बाद, फिर से कटोरा लेकर आ जाते है, उनको बोलता है, उनको बोलता है, तो अब इस question में करना कैसा, सुन लो क्या बोलता है, बोलता है, पहले 5 रुपे इनको दो, फिर दो रुपे इनको दो, फिर जो profit बसता है, उसमें 50% of any additional dividend payable on an ordinary shares, 50% of any additional dividend payable on an ordinary share, what is the meaning of this, इसका मतलब यह नहीं कि बचावा profit 50-50 करोगे, यह मतलब नहीं होता है, वो बोलता है, जितना भी ordinary को दोगे, उसका 50% देना पड़ेगा preference वालो को, suppose ordinary को आपने 1 रुपे दिया, तो preference वालो को वापस से 0.5 यह इसका मतलब नहीं कि 50-50 दोगे, एक रुपया ordinary को गया, तो 0. 0.5 preference को जाना चाहिए, उसका यह मतलब होता है, तो जो solve कैसे करेंगे, आज हो मैंने करा रखा है, आपको दिखाता हो, मस्त वाला, मा, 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 किदर गया, सबसे last question आता है, मेरे साब से मेरे समत होई, यह रहा, यह रहा, यह रहा, देखो, suppose आपका total profit आपने इतना कम 55, 55 का आधा अधा मत करना बेखुफू की तरह, यह रही की तरह कर मत देना, वो बोलता है, ordinary को एक रुपया गया, तो मुझे 0.5 चाहिए, उसके अलावा, दोनों के number of shares भी अलग अलगे, ordinary के shares 10,000 है, प्रेफरेंस वाले के shares 5,000 है, बराबर, तो आप क्या करोगे, आप एक ratio बनाओगे, इसके 0.5 into 5,000 shares, इसका 1 into 10,000 shares, ratio बनेगा 2,500 is to 10,000 का, आप जो बच्चावा पैसा है, वो इस ratio में बाटोगे, तो इसको मिलेगा 11,000, इसको मिलेगा 44,000, बराबर simple, तो दोनों को total का पैसा कितना मिला, प्रेफरेंस को पहले 25 मिला था, अब 11 मिला, 36 total मिल गया, तो प्रेफरेंस का EPS कितना हो गया, 36 divided by 5000, 7.2, और और ओडिनरी वाले को 20 मिला, अब इनको 44 मिला, तो 64, 64 divided by 10, इसको 6.4, यह आपको निकाल के देना होता है, तो यह वाला question भी करके जाना भाई, ठीक है, ध्यान लगतना, खतम हो गया, इसको बलते है, पारटी से बेटिट इशू, 10 लाग है, 5000 convertible bonds है, 1 लाग के, टॉम्स अफ कन्वर्जन के है, 120 ordinary shares of rupees, 100 each, ठीक है, अब वो बोलते है, 31st March को 25,000 bonds ने convert कर लिया, equity shares के अंदर, profit आपको दिया वै, 2 लाग रुपी, स्टैक से 30%, अब आपको बोलते है, basic निकालो, देखो, basic तो simple है, basic में तो अपन क्या करेंगे, 2 लाग divided by मेरे ख्याल से, वो 10 लाग जो भी है, वो कर देंगे, if I'm not wrong, बराबर, अच्छा, नहीं, basic में 2 लाग by 10 नहीं करेंगे, नहीं, वो बोलता है, ये 25,000 shares कब convert हो गए, 31st March को, मैं बोलू, 9 months के लिए, this would have been under basic, तो 25,000 into 120 by 100, into 9 by 12, इसका जो भी आंसर आएगा, इतने समय के लिए, basic में आएगे, देखो, यहां किया है, वो अभी है, तो यह basic में आजाएगा, तो आपका basic में, number of shares इतना हो गया, profit इतना हो गया, अब आपका निकलेगा basic EBS, तुम समझे गया, तो यह basic वाला part हो गया, तो मैंने को नहीं रहे मेरको, मैं ऐसी बता दूग्या आपको, वो ढूनने में समय लग जाएगा, डिरेक्टी बता दूग्या, आपको समझ रहा ना, मैं जैसे बता रहो यह वाला, हाँ ऐसे ही करो ना, अच्छा उसके बात, अब बोल डैलूटेड निकालो, अब डैलूटेड में क 25 by 100, इंटू, यह पहले 3 मेने के अंदर होंगे, डैलूटेड में यह आजाएगा आपका, बराबर यह दिनाउमेटर पे इंपैक्ट आजाएगा, उसके अलावा, जब आप इंटरस का सेविंग्स निकालोगे, इंटरस का सेविंग्स, तो यह 75,000 बांड पे पूरे 12 मेने क इंटरस बचेगा, और 25,000 पे 3 मेने का इंटरस बचेगा, बस इतना आप ध्यान लखना, ऐसी निकाला वए, देखो, 25 पे 3 मेने का बचेगा, और वो 75 पे बूरे 12 मेने का बचेगा, इंटरस्ट, और डिनॉमेटर पे इंपैट आपको जिससे बने बताया, वैसा हो जाएग Is this clear to everyone? Yes, clear एक है यह वाला पार्ट, यह question number 19, 50 सा question है, लेकिन शांदार question है, ध्यान लखना, ठीक है, आगे बढ़ जाते है, अरे clear एक ही नहीं फटावट से बताओ ने यह वाला पार्ट, yes, chatbox में type करो, yes, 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 करके, yes, चलो, शांदार यहा, 2300 लाइक कर दिया, तुमने म Question 21 भी, 21 is related to right shares, ठीक है, right shares का question है, तो इसमार राइट का भी वह हो जाएगा, right में बताए, 3 step थे, पहले फटा-फट से में को step बता दो, step number 1 क्या था, sir, याद करो, याद करो, sir, वो था, x right price, हाँ, याद आ गया, sir, तो हम निकालते थे, x right price, step number 1, step number 2 क्या था, sir, हम निकालत करते थे, bonus factor, हा, sir, bonus factor, very good, और step number 3 क्या था, फिर हम, by figure करते थे, between bonus element and between cash element, ऐसे करते थे, अरे, शांदारान सा मज़ा आ गया, अब पहले, क्या हुआ है, सुनना, याँ, दो नहीं, 3 साल है, ठीक है, बोलता है, ये वाले साल में right issue हुआ है, ठीक है, तो जिस साल right issue हो, कब हुआ है, first March को, तो weights आएका, 10 महीने का मेरे एसाब से, December year end है, अब कैसे निकालेंगे सुनना, बोलता है, exercise price 5 रुपया है, right shares 1 to 5 के ratio में, मतलब total 500 shares थे, तो right share आप 100 share देने वाले हो, तो कैसे करेंगे सुनलो, सबसे पहले, 500 into come right price, plus 100 into right price, divided by total number 600, कितना आता है, बता फटाव 500 into 11, 500 into 11, M plus, 100 into 5, M plus MRC, divided by 600, मेरे रिकाल से कितना आता है, it is coming to 10, यह extra price हो गया आपका, फिर bonus factor चाहिए, 11 divided by 10, ऐसे ही रखो, अब आपको ची यह bifurcation, तो opening shares कितने थे, opening shares थे 500, इस पे लगाओ, 11 by 10, तो minus 500, opening वापस minus करो, तो कितना आएगा, 50, तो total 100 share में, 50 is bonus, और बाकी 50 है cash, यह cash वाले पे आप लगाओगे, 10 by 12 का weights, इस पे आप लगाओगे, 12 by 12 का weights, simple, यह कब करोगे, आप यह करोगे, इस वाले साल में, 2011 में, तो अब कैसे करना देख लो, फटावर्ट से सिखाता हो आपको, सुन लो, मेरे ख्याल से मुझे मिल जाएगा, इदर की दरी वालो, अपना आगया bonus वाला, यह रहा, देखो, आपने निकाला, एक्स राइट, बराबर, bonus factor निकाला, और split मार दे 50-50 का, यहां तक आपने किया था, उसके बाद, अब आपको टूटल कितने EPS निकालने है, प्रिवेस यह का दो EPS निकलेगा, प्रिवेस निकालेगा, पहले आप निकालोगे normal basic EPS, बराबर, फिर आप निकालोगे previous year का रिष्टर्ड EPS, प्रिवेस यह का इंपेट आएगा, 500 इंटू 11 by 10, बराबर, फिर निकालोगे current year का, original EPS, current year में EPS हैगा, original वाला, देखो, इसमें आप right का जो bonus है, वो भी लोगे, और जो consideration में issue किया, वो भी consider करोगे, फिर अगले सार का भी पूछ है, next year में जो आपको profit होगा, इसमें, आपका जो bonus है, 12 by 12 के लाएगा, और जो आपने cash के ले issue किया, current year में it would have been for 10 months, but next year तो यह इसको शांदर तरीके से, फिर आता है एक और बढ़िया question, देखो, मैं आपको honestly बोलता हू, EPS है कैसा index है, जिसके question एकदम शांदर है, मतलब आप बोलोगे ना कि sir, क्या question है, मतलब आप यह सब appreciate कर सकते हो, इसको, तो इसलिए यह शांदर questions है, और इसलिए अपने को समय दे वो बोलता है, parent का profit दिया हूए, subsidiary का profit वगेरा दिया हूए, subsidiary के shares भी दिया हूए, तो पहले subsidiary का कर लेते, subsidiary का basic भी चाहिए, और diluted भी चाहिए, कैसे करेंगो subsidiary का, subsidiary का profit था 5,400 पैट है, इसमें से preference dividend पहले minus करना, 400 है preference share, 1 रूपी dividend, तो आप बोलोगे minus 400, कितना बचा 5,000, divided by number of shares, that is 1,000, तो कितना आगे आपका basic 5, subsidiary का basic EPS ऐसे हो गया, फिर आएगा subsidiary का diluted EPS, कैसे निकालोगे, वारेंट है, 150 के, exercise price 10 रूपया, market price 20 रूपया, तो इसका free component लोगे, तो 75 वारेंट हैंगे, बराबर उसके लाब, preference share 400 है, convertible into 1 share, तो 400 equity share में convert हो जाएंगे, यह ठीक है, तो जब आप subsidiary का diluted निकालोगे, तो कैसे निकालोगे, आपका यह savings हो जाता, तो आपका profit होता 5,400 ही, divide by, divide by, आप बोलते 1,000 थे पहले से, 75 because of warrants and 400 because of preference, तो करके देख लो, तो मेरे क्याल से 1,000, 1475 वाएगा, तो 5,400 divided by 1475, तो 5,400 divided by 1475 will be equal to 3.66, यह आपका diluted EPS हो गया, basic से कम है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, यहां तका है, अब सबको clear है, ठीक है, यह आपका basic वाला काम हो गया, मिटा रहो मैं ही है, ताकि आपको मैं जगा बना सकू वापस से, यह मैंने कर दिया, subsidiary का basic को diluted, अब मुझे group का पूछ है, मजा group वाले में ही है, पहले group का basic निकाल लेते, group का basic मतलब parent का profit, अब जब group का निकालोगे न, तो number of shares सिर्फ और सिफ parent के लेना, ठीक है, तो group का basic निकालोगे, तो group के basic में क्या है का देख लो, 12,000 था, excluding any earnings paid by the subsidiary, है न, divide by 10,000 shares, लेकिन अब और भी कुछ add करोगे, subsidy के, sorry, parent के पास, 400 में से 300 preference shares है, तो out of 400 रुपिस का dividend, जो subsidy ने pay किया रहेगा, 300 तो parent के पास गया रहेगा, उसके अलावा, देखो, subsidy का profit was 5,400, preference को 400 रुपिया दिया, 300 आ गया parent के पास, बचा हुआ, 5000, इसमें से 80% stick parent के पास है, out of 1,800 shares are with parent, तो इसका भी 80% parent को बिलोग करता है, तो कितना, 4000 parent को बिलोग करता है, plus 4000, तुम समझा, मैंने क्या बोला, तो कितना आएगा, 12,000 plus 300 plus 4000, divide by, सिर्फ और सिर्फ किसका लोग है, सिर्फ और सिर्फ, parent के share, तो कितना आएगा, मैं रिकाल से 1.63 आ जाता है, सबको ये वाला पार्ट समझता है, पहला चीज, तो ये इशू किया गया, कोई भी potential liquidity share नहीं है, सिर्फ फरक ये है, कि subsidiary के potential, अगर real में equity होते, तो parent के पास 800 नहीं, थोड़े जादा ordinary shares होते, सर ऐसा कैसे, बताता हूं मैं आपको, डालूटर के बात करेंगे न, तो हम मानते, ग्रूप के सारे सारे potential liquidity share, सारे potential liquidity share होते, हाँ, भाई मैं भूल गया, क्या बोल रहा दा मैं, हाँ, अगर आपन ग्रूप का डालूटर निकालते, तो हम मानते, इस ग्रूप के सारे potential liquidity share होते, equity share, इसका मतलब, ये भी होता 400 equity share, ये भी होता 75 equity share, बराबर उसके अलावा, मेरे पास subsidiary के 800 नहीं, 30 warrants के 15 equity share और आते हैं, और 300 preferences share के 300 equity share और आते हैं, इसका मतलब, मेरे पास 800 प्लस 15 प्लस 300, इतने shares होते हैं, subsidiary के, out of how many, out of 1000 प्लस 75 प्लस 400, पहले मैं बोला थाना, 80% stake है, मेरा subsidiary का stake revise हो जाता, क्योंकि अब मेरे पास 1000 में से 800 नहीं है, अब मेरे पास इतने में से इतने हैं, तो ideally वो ऐसा आता कुछ, 1115 divided by 1475, है ना, तो आपका stake change दाता, 1115 divided by 1475, तो it would have been 75.59% stake, ये आपका पहले जो 80% stake था ना, अभी वो इतने हो जाता, 75.59% stake, पहला आप revise stake निकालोगे, अब diluted DPS के से निकालोगे, आपके पास सबसे ब्लेट 12,000 के earnings थी, shares change नहीं होने वाले, आप सिर्फ वो सिफ parent के outstanding shares लेतों इसके अंदर, पहला चीज, second चीज, आपके पास, अगर diluted होता, तो subsidy के total profit में, आपके पास 75.59% हिस्सा होता, तो आप वो record करोगे, 5400 into 75.59%, that is equal to 4082, ले लो, बस, तो plus 12,000 divided by 10,000, which is equal to 1.61, ये एक शांदार question है, और ये question इंसान तभी कर सकता है, जग घर पर practice करके गया हो, और अगर आपको लगता है, कि अभी भी difficult लगता है, एक idea दू कि आपको star मारो, ये वीडियो यूटूब पे रहने वाला है, जभी वापस सर्फ शड़ी करोगे ना, मेरा ये पार वापस से ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, illustration number 23, again a very शांदार question, सुनलो क्या बोलता है, एक hint देता हो आपको, आपको यहां भहुत सारे profit दिया हो है, parent का profit दिया हो है, NCI का हिस्सा दिया हो है, total दिया हो है, OCI का profit दिया हो है, सब दिया हो है, ये सारे में से एक ही profit relevant है, खुद का profit OCI वाला consider नहीं करते है, NCI का भी consider नहीं करते है, तो OCI, NCI दोनों को ignore करने का, सिर्फ खुद का देखने का, 39,000, आगे, फिर आपकी बस बोला हो है कि पहले इतने shares थे, फिर दूरिंदर आपने इतने issue की है, ठीक है, तो इस पर आप weights लगा देना, कभी issue के जुलाई में, त normal preference shares है, तो इसका क्या करना है सर, इसका सिर्फ dividend अगर कुछ pay करेगा, तो minus करने का जरूवत नहीं है, है न, आगे, फिर आपको information दिया हो है, यह important वाला information है, क्या बोलता है सुनो, 18 crore convertible debentures थे, है न, 6% के, repayable on 31st March 15, मतलब 4 सार का tenure था, क्योंकि अब चल रहा है, 31st March 15, मतल holder can elect to exchange the convertible debentures, वापस है holder के पाज option है, CFI का instrument है, तो इसमें भी क्या करना पड़ेगा, इसमें भी आपको financial instruments की तरह, LAT करके interest निकालना पड़ेगा, लेकिन खास बात यह है, आपने issue किया था 11 में, अब चल रहा है 13, तो LAT का कौन सा year का interest में consider करूँगा, year 1 का consider करूँगा, क्या, नहीं, year 2 का जो भी interest आएका ना, वो आपको consider करना है, year 2 का जो भी interest आएका, वो आपका होगा savings and interest for dilute VPS, ध्यान रखना, तो यह एक शांदार question है, आपको ध्यान रखना है, clear वाला पाट क्या, yes, उसके बार dividend बताया है, देको ordinary पे dividend इतना दिया, anyways, चलो, और कुछ बो profit available for equity holders, उसमें से preference dividend minus करते, equity dividend minus आपन नहीं करते है, ठीक है, ध्यान रखना, तो यह वाला पाट अपना हो जाता है, तो इसका solution अगर आपको देखना है, मैं दिखाता हू, question number क्या है, 23 है, चलो, दिखाता आपको question number 23 का solution, question 23, 23, 23, year 23, देख लो, मैंने क्या बोला, ignore OCI and NCI, सिफ parent का लोगे, preference रुने minus करोगे, earnings available for equity holders, इस numerator निकालोगे, तो denominator निकालोगे, तो basic EPS मिल जाएगा, उसके बाद, valued EPS, numerator, earnings available for equity holders, प्लस effect of potential equity share, वो consider करोगे, इसमें आप, जब savings लोगे, तो second year का जो LAT है, LAT के second year का जो interest है, वो आपका savings होगा, वो भी net of tax लेना, net of tax, बराबर, बस, फिर denominator आपको मिल जाएगा, निकाल लेना, valued EPS, ठीक बादर question करके जाना, उसके अलावा, let me see, और कुन सा question जो आपकर सकते हो, एक question number 3 है, ये question already मैंने example के form में करवा दिया, पता है कौन सा example, मैंने आपके लिए, valued EPS का example लिया था, जहां देरवर multiple potential equity share, पता है, तीन step ते, पहले incremental EPS निकालो, फिर ranking दो, फिर आप एक एक करके च से cover हो जाता है, बराबर exactly same से number अलग है, करके चले जाना वह वाला part, उसके बाद मेरे खाल से और कुछ भी नया, नहीं है, अच्छा, ये question number 5 है, इसको मैं single start दूँगा, पता है कुन सा question है, मैंने आपको कराया न, group का भी basic निकालो, सबसेटरी का भी basic निकालो, ग्रूप का question है, जो आप single start बता है, question number 5, आर्टी भी November 22 का, तो practice के लिए वो करके चले जाना, क्योंकि similar है मैं वापस वापस वाल निकालो, लिकिन, करके चले जाना है ये वाला part, ठीक है, ध्यान रखना, perfect, तो उसके लाब मेरे कालच और कुछ नहीं है, finally, क्या खतम होता है, इतना मेह जिनत मुशक्कत के बाद, क्या खतम करते हैं, इंडेयास 33 का super quick revision, बराबर, जहां मैंने जादा focus, बोला भी आपको किस पे करना, आपको, questions पे जितना जादा focus हो सके, वाको करने की जरूद है,